Hello friends, discrete mathematics के लेक्चर नंबर 35 में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में एक नए प्रॉब्लम पर डिस्कशन हम लोग करने जा रहे हैं। ये Recurrence Relation का प्रॉब्लम है कि A R minus two A R minus one plus two A R minus two equal to zero, और इनिशियल कंडीशन हमारे पास गिवन है A zero equal to zero and A one equal to minus one. अब ज़रा गौर से देखें इस इक्वेशन को, तो इसको देखने से दो बातें स्पष्ट हो जाती हैं। सबसे पहले ये सेकेंड ऑर्डर, ऑर्डर इक्वेशन है। सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन का जो ऑक्सिलरी इक्वेशन बनेगा वो निश्चित रूप से क्या होगा, M square minus two M plus two equal to zero. ये हमारा जनरल इक्वेशन आ रहा है, जिसको होमोजीनियस या ऑक्सिलरी इक्वेशन हम बोलते हैं। अब इस इक्वेशन को हम फाइंड करेंगे, पहले कैरेक्टरिस्टिक रूट निकालने की कोशिश करेंगे। और कैरेक्टरिस्टिक रूट निकालेंगे तो इस जो इक्वेशन गिवन है इसका कैरेक्टरिस्टिक रूट निकलेगा कॉम्प्लेक्स नंबर में, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जब आप रूट निकालेंगे तो रूट निकालने का फॉर्मूला आपको पता है, b plus minus under root two A C by two A, यही फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूला के आधार पर हम लोग फाइंड करने की कोशिश करेंगे और इस फॉर्मूला को अगर फाइंड करेंगे तो क्या होगा, minus minus two plus minus under root two into one into two by two into one is equal to क्या होगा, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, two plus minus under root two into two four by two. देखिए ये इक्वेशन ही गलत लिखा गया, फोर ए सी है, फोर ए सी होगा तो फोर इंटू टू equal to two plus minus two under root two by two equal to, इसको अगर गौर से देखें तो ये हो जाएगा, इसको टू से डिवाइड कर टू कॉमन ले लें तो one plus minus under root minus two under root, इसको टू आई वन आई लिख ले लेते हैं, प्लस माइनस आई, ये हमारा करेक्टरिस्टिक रूट निकलेगा वन प्लस आई और वन माइनस आई। तो चूँकि ये प्लस माइनस है तो इसका इक्वेशन हमारा वन प्लस माइनस आई होगा। और ये इक्वेशन है, अगर देखें तो ये रूट है कॉम्प्लेक्स नंबर, और कॉम्प्लेक्स नंबर में सबसे पहले ज़रा सा हम देख लें अल्फ़ा का मान क्या है, वन है, और बीटा का मान है माइनस वन। ये दो वैल्यू हमको मिल गए अल्फ़ा प्लस बीटा के फॉर्म में। ये, ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन प्लस आई और माइनस वन माइनस आई। तो अल्फ़ा और बीटा के फॉर्म में है, दो इक्वेशन है, और यहाँ अल्फ़ा और बीटा का मान हमारा निकलता है alpha equal to minus one, beta equal to one. ये समझ में आ गई। आप इसको कैरेक्टरिस्टिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपने सॉल्व किया है, आप इसको अपने स्तर से सॉल्व करके देखिए। यहाँ पर अल्फ़ा और बीटा के मान हमें मिलेंगे। अब ज़रा इसको गौर से देखिए कि अगर हमारा इक्वेशन का कैरेक्टरिस्टिक रूट कॉम्प्लेक्स नंबर हो तो हम क्या करेंगे। तो इसको आप नोट कर लेंगे, हम इसको मिटा करके आगे कंटिन्यू करते हैं। हमारा इक्वेशन है कॉम्प्लेक्स नंबर, अगर कॉम्प्लेक्स नंबर हो तो इसका जनरल सॉल्यूशन जो होगा, जनरल सॉल्यूशन फार्मूला गिवन है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करते हैं, C one cos r theta plus C two sine r theta और capital R two power R, यही हमारा सॉल्यूशन होगा। ये हमने पिछले लेक्चर में भी बताया था, आपको याद रखना है कि अगर रूट हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में आएंगे तो ये हमारा जनरल सॉल्यूशन होगा। अब सवाल ये है कि इस जनरल सॉल्यूशन को अगर आप गौर से देखें तो इसमें दो टर्म आ रहा है। पहला टर्म है आर, कैपिटल आर, और दूसरा टर्म है थीटा। इन दोनों का वैल्यू हमें पता होना चाहिए, तभी इसका सॉल्यूशन हम निकाल पाएंगे। तो कैपिटल आर का वैल्यू जो होता है वो हम अल्फा बीटा से ही निकाल लेंगे, alpha square plus beta square, तो इज इक्वल टू अल्फा क्या है, minus one, minus one square plus one square under root two is equal to under root one plus one two हो जाएगा। तो ये हमारा वैल्यू है आर का। ये जो इक्वेशन है ये क्या है, आर का वैल्यू है। तो यहीं पे हम लिख लें कैपिटल आर का वैल्यू हमारा आ रहा है अंडर रूट टू, और थीटा का क्या वैल्यू होगा, तो थीटा वैल्यू क्या कहता है कि ये tan inverse beta by alpha, ये होता है थीटा का value tan inverse beta by alpha. तो बीटा बाई अल्फा क्या होगा भाई, बीटा है वन और अल्फा है माइनस वन। अब इसको हम कर सकते हैं tan inverse one by minus one is equal to tan inverse minus one. तो थीटा का वैल्यू आता है टेन इनवर्स माइनस वन। अब इसको इनवर्स चूंकि फंक्शन है तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि pi minus tan inverse minus one, minus one लिखे वन लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये हो जाएगा Pi minus pi by four. Tan inverse अगर वन की बात हम करें तो क्या होता है, पाई बाई फोर होगा। ये अलग क्वाड्रेंट में जाएगा, निगेटिव है तो उससे कोई मतलब नहीं है। तो pi minus pi by four equal to आप ऐसा कर सकते हैं थ्री पाई बाई फोर होगा, और ये जो वैल्यू है यही वैल्यू हमारा थीटा का होगा थ्री पाई बाई फोर। अब यहाँ पर हम थीटा का वैल्यू भी लिख लें, theta is equal to three pi by four. तो अब हमारे पास चार वैल्यू हो गए, पहला अल्फा, दूसरा बीटा, कैपिटल आर और थीटा। ये चार वैल्यू हमारे पास आ गए। अब इन चारों वैल्यू को इस जनरल सॉल्यूशन में फिट करने की कोशिश करेंगे। अब जनरल सॉल्यूशन में अगर हम फिट करें तो क्या सॉल्यूशन आएगा, जरा गौर से देख लीजिए। अब इसको हम रब करते हैं। जनरल सॉल्यूशन ऑलरेडी हमारे पास दिया हुआ है, तो इसका इस जनरल सॉल्यूशन हो जाएगा C one cos r theta, cos r theta is equal to three by three pi by four plus C two sine r three pi by four, और इस पर आर, आर क्या है, under root two, under root two to power r. ये हमारा जनरल सॉल्यूशन निकलता के आता है। लेकिन अब समस्या ये है कि ये जनरल सॉल्यूशन है, लेकिन सी वन सी टू का वैल्यू तो अभी पता नहीं हमने किया, सी वन सी टू का क्या वैल्यू होगा, ये कांस्टेंट वैल्यू क्या होंगे। तो कांस्टेंट वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास कुछ गिवन है, फर्स्ट और सेकेंड वैल्यू दिया हुआ है, A zero equal to zero और A one equal to minus one. इसका मतलब है कि इसको इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है, तब सी वन सी टू का वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो इस काम को हम कैसे करेंगे, सी वन सी टू का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो इसके विषय में थोड़ा सा और मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। हमारा इक्वेशन जो दिया गया है ये लिखा हुआ है A zero equal to zero, इसका मतलब है कि इसको हम A R equal to zero मान सकते हैं, और यहाँ पर आर इक्वल टू भी जीरो है, ए आर का वैल्यू जीरो है और ए जीरो है, इसका मतलब आर का वैल्यू भी जीरो है। तो अब हमारे पास जो गिवन इक्वेशन है वो A R equal to zero, जहाँ पे आर बराबर भी जीरो है, तो इसको हम यहाँ पुट करने की कोशिश करें। तो अब जरा सा देखें कि A R zero, A zero और इसको फर्स्ट इक्वेशन की अगर हम बात करें,
कोई इतना गाड़ी लगता है, आठ दस साल से चला रहे ना, कोई गाड़ी में भी रेस नहीं लगी।
यहाँ पर आर इक्वल टू वन ले लेंगे, ये फर्स्ट वैल्यू है, तो A R equal to zero, एक minute, A R equal to zero, यहाँ पर आर का वैल्यू भी जीरो होगा और इस वैल्यू का यहाँ पुट करते हैं। जरा देखिए, हम putting A R A zero equal to zero in in general solution, general solution हम पुट कर रहे हैं। सी वन का वैल्यू क्या है, C one into cos R, cos R means three by four R हम कर लेंगे, cos three pi by four into R, cos R कर लें, plus C two sine R into three pi by four into root two to power R equal to zero, और टोटल इक्वेशन भी ए आर भी जीरो है, तो इस आर को यहाँ लिख ले, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप यहाँ भी लिख सकते हैं। अब जरा गौर से देखिए, C one into cos zero, cos zero theta, तो cos zero plus C two sine zero three pi by four, यहाँ भी थ्री पाई बाई फोर आप लिख लें, और into under root two to power zero equal to zero. अब इस इक्वेशन को जरा सोल्व करें आप, तो ये तो कॉस जीरो हो जाता सीधे, zero into something is equal to zero, मतलब यहाँ पर अब जरा हम इधर लिख लेते हैं C one into cos zero plus C two into sine zero और इंटू वन, इंटू वन क्यों लिखा हमने, root two to power zero, power zero किसी पर लगाएंगे तो वन ही होगा। इसका मतलब है कॉस साइन जीरो का मतलब तो जीरो होता है, इसका सीधा मतलब है कि ये हो जाएगा C one into cos zero equal to one, तो C one into one plus zero into one equal to zero. इससे पता चलता है कि हम यहाँ पर अब लिख लेते हैं सी वन का वैल्यू क्या हो रहा है, C one plus zero equal to zero, मतलब C one equal to zero. अब एक इक्वेशन तो हमको मिल गया इसके आधार पर, फर्स्ट जो हमारा रिप्रेजेंटेशन था इसके आधार पर हमने काउंट किया, हमने पाया C one equal to zero, तो C one equal to zero मिल गया। इसके बाद अब जरा सा दूसरा केस हम देख लें। सेकेंड केस क्या कहता है इसको आप नोट कर लेंगे, हम रब कर देते हैं। सेकेंड केस बोलता है A R equal to minus one, A R equal to minus one और आर इक्वल टू यहाँ क्या है वन, मतलब सेकेंड इक्वेशन जो है A one equal to one के लिए अब हम इक्वेशन लिख रहे हैं, तो A R equal to minus one जो इक्वेशन में गिवन है। अब इसको जरा इसमें पुट करें आप, तो क्या होगा, सी वन कॉस आर का वैल्यू है वन, तो cos three pi by four plus C two sine R का वैल्यू है one, three pi by four and root two to power one और इक्वल टू क्या है माइनस वन। तो इस इक्वेशन के आधार पर इसको अगर हम पुट करेंगे तो ए वन इक्वल माइनस वन, तो माइनस वन का ये वैल्यू है। जरा गौर से देखिए क्या होता है, equal to C one cos pi by four, cos three pi by four का क्या वैल्यू होगा, three pi by four minus one by root two plus C two sine pi by two into one by root two और इंटू रूट टू।
अब इस इक्वेशन को ज़रा गौर से देखें, हमने three, three pi by four का वैल्यू पुट कर दिया है, क्योंकि आर का वैल्यू ऑलरेडी वन है, आर का वैल्यू हमारा वन है तो आर का कोई इफेक्ट नहीं होगा। Three by four pi, three pi by four का वैल्यू हमने यहाँ पुट किया है। अब ज़रा गौर से आप देखें, सी वन का वैल्यू तो ऑलरेडी वन है, तो सी ज़ीरो है, तो सी वन का वैल्यू अगर हम जीरो पुट करेंगे तो ये तो ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा। मतलब फाइनल इक्वेशन हमारा हो रहा है C two into one by root two into root two equal to minus one, equal to minus one तो यहाँ है ही, तो रूट टू रूट टू कट जाएगा, मतलब C two equal to minus one. तो इस आधार पर सी टू का वैल्यू क्या निकल के आ रहा है, माइनस वन। अब आसानी से हमने फाइंड कर लिया, हमारे पास पहले अल्फा का वैल्यू मिला, बीटा का मिला, आर कैपिटल आर का वैल्यू हमने निकाला, थीटा का वैल्यू निकाला, और सी वन और सी टू कांस्टेंट वैल्यू अब हमें मिल गया। तो अब हम आसानी से जनरल इक्वेशन लिख सकते हैं। और जनरल इक्वेशन को कैसे लिखना है जरा सा देखते हैं, इसको हम रब करते हैं। ये वैल्यू तो हमने नोट कर लिया है। तो जनरल इक्वेशन क्या कहता है कि सबसे पहले तो सी वन का वैल्यू जीरो है, जरा आप देख लें सी वन का वैल्यू क्या है, जीरो है, तो जीरो कॉस आर थीटा का कोई मतलब नहीं है। सी टू का वैल्यू माइनस वन है, तो इसमें अगर हम इसको भरें सीधे वैल्यू तो zero into cos r theta plus C two equal to minus one, minus one sine r theta to power under root two to power r. अब यहाँ पर आर को हम चेंज नहीं करेंगे, तो ये तो हो गया जीरो, ये तो ख़त्म हो गया। अब हमारे पास बचा क्या, minus sine r theta into under root two to power r. यही इक्वेशन आ रहा है हमारा। और थीटा का वैल्यू हमको पता है ऑलरेडी थ्री पाई बाई फोर, तो equal to minus sine three pi by four pi by four r into root two to power r. ये हमारा फाइनल रिजल्ट हो जा रहा है। तो ए आर का वैल्यू जो होगा, ए आर का value C one C two constant value को पुट करने के बाद ये हमारा आ रहा और यही है हमारा जनरल आंसर। तो हम आशा रखते हैं आप बात को समझे होंगे। एक बार में अगर समझ में नहीं आए तब भी कोई बात नहीं है, ये तो हमारा ऑलरेडी क्रॉस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि जीरो के मल्टीप्लिकेशन में है। तो केवल बचता है माइनस वन, इसको ऐसे कर लें ताकि समझने में कोई दिक्कत ना हो। Minus one into sine r theta, sine r theta को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया minus sine r theta root two to power four minus sine theta का वैल्यू ऑलरेडी है three pi by four r और under root two power r. ये हमारा Recurrence Relation का फाइनल आंसर हुआ। जिसमें हमने क्या किया, सबसे पहले इक्वेशन को देखा किस ऑर्डर का इक्वेशन है, उसके आधार पर हम इसको होमोजीनियस इक्वेशन या ऑक्सिलरी इक्वेशन जो कहते हैं उसमें हमने कन्वर्ट किया। इसके बाद इसका रूट हमने देखा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में है, तो हमने देखा कि इसका जो रूट निकल रहा है वो अल्फा प्लस बीटा के फॉर्म में आ रहा है, कॉम्प्लेक्स रूट है। तो अल्फा प्लस बीटा के आधार पर अल्फा और बीटा का वैल्यू पहले फाइंड किया। अल्फा बीटा के वैल्यू फाइंड करने के बाद जो जनरल फॉर्मूला है सॉल्यूशन का कि C one r cos r theta plus C two cos r theta into capital R to power r, ये जनरल सॉल्यूशन है, ये आपको याद रखने हैं। अब इसके बाद हमने दो काम किया कि सबसे पहले इस आर को और थीटा को, ये दोनों वैल्यू पता करेंगे। तो आर का वैल्यू पता करने के लिए आर बहुत आसान है फाइंड करना, under root alpha square plus beta square हमने निकाला तो हमको वैल्यू मिला था अंडर रूट टू, जो हमने यहाँ लिख लिया था। इसके बाद थीटा का वैल्यू हमने निकाला tan inverse beta by alpha से आप थीटा का वैल्यू निकाल लेंगे, और थीटा और आर का वैल्यू आ गया तो उसको फाइनल सॉल्यूशन में हमने फिट करने की कोशिश की। लेकिन उसके बाद समस्या था constant value C one C two का वैल्यू पता लगाना। तो सी वन सी टू जो गिवन हमारे पास इनिशियल वैल्यू है उनको बारी बारी से हमने पुट किया, a zero equal to zero और a one equal to minus one, जिसके आधार पर हमको सी वन का वैल्यू मिलता है जीरो और सी टू का वैल्यू मिला माइनस वन। इसको हमने पुट किया और फाइनल रिजल्ट हम पता कर पाए। तो इसको दो तीन बार प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, आप आसानी से ये काम कर पाएंगे, कोई मुश्किल काम नहीं है। थोड़ा सा इक्वेशन है जिसको आपको याद रखने की ज़रूरत है, आसानी से अगर प्रैक्टिस करेंगे तो याद हो जाएगा, और अगर याद कर लेते हैं तो इसका सॉल्यूशन बनाना बहुत ही आसान है, आप आसानी से बना पाएंगे। अभी तक के जितने भी प्रॉब्लम हमने डिस्कस किए हैं वो सारे होमोजीनियस प्रॉब्लम थे। होमोजीनियस प्रॉब्लम मतलब जो भी इक्वेशन दिया हुआ है इक्वल टू are, मतलब एफ एन जो फंक्शन हम इस्तेमाल करते हैं, एफ एन का वैल्यू हमने लिया है जीरो। लेकिन क्या होगा जब एफ एन का वैल्यू नॉन जीरो हो, जीरो के फॉर्म में नहीं हो, किसी दूसरे वैल्यू में हो, तब फिर उस तरह के Recurrence Relation का सॉल्यूशन कैसे बनाएंगे, उस पर डिस्कशन अगले लेक्चर में करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए धन्यवाद।